तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने instagram के ऊपर अपनी लॉगिन इन्फॉर्मेशन को सेव कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अपने instagram के ऊपर अपनी लॉगिन इन्फॉर्मेशन को सेव करने के लिए सबसे पहले तो आप अपने instagram के ऐप को यहाँ से ओपन कर लीजिए। यहाँ से इसको ओपन करने के बाद सिंपली आप जाइए अपनी फाइल के ऊपर यहाँ पे, और यहाँ पे जाने के बाद सिंपली फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। और आपको देखिए यहाँ पे ऊपर कोने में थ्री लाइन्स का ऑप्शन मिलेगा, तो आप सिंपली इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप simply setting and activity section के अंदर आ जाएंगे। इसके अंदर आपको यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे और यहाँ पे आपको देखिए फर्स्ट नंबर पे अकाउंट सेंटर का ऑप्शन मिलेगा, तो आप सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लीजिए। इसको ओपन करने के बाद आप सिंपली यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करिए और अकाउंट सेटिंग वाले सेक्शन के अंदर आ जाइए। इसके अंदर आपको देखिए यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा, तो आप सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लीजिए। इसको ओपन करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे लॉगिन एंड रिकवरी वाले सेक्शन के अंदर तीन ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें आपको यहाँ पे थर्ड नंबर पे सेव्ड लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, तो आपने सिंपली इसको यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें आपको सबसे पहले नंबर पे सेव्ड लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, जो भी यहाँ पे टर्न ऑफ है, तो आपने सिंपली इसके ऊपर ऐसे क्लिक करके इसको टर्न ऑन कर देना है और बस उसके बाद आपके अकाउंट की लॉगिन इन्फॉर्मेशन आपके डिवाइस के ऊपर सेव हो जाएगी। जैसे मैं यहाँ से बैक जाता हूँ और यहाँ से दोबारा से बैक जाता हूँ और अब मैं जैसे इस अकाउंट के यहाँ पे लॉग आउट करूँगा तो मैं बिना पासवर्ड के अपनी इस आईडी को दोबारा से लॉगिन कर पाऊँगा। तो मैं आपके सामने जो है इसको यहाँ पे लॉग आउट कर सबसे पहले तो, तो मैंने यहाँ पे लॉग आउट पर क्लिक किया और यहाँ पे इसको लॉग आउट कर दिया और यहाँ पे थोड़ा लॉग आउट हो रहा है और अब ये लॉग आउट हो चुका है। मेरी दूसरी आईडी यहाँ पे ओपन हो चुकी है, तो मैं दोबारा से जो है इसके ऊपर टच करता हूँ, होल्ड करता हूँ और ऐड अकाउंट पे क्लिक करता हूँ, लॉगिन विद एग्जिस्टिंग अकाउंट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए ये अकाउंट मुझे यहाँ पे शो हो रहा है। और जैसे ही मैं लॉगिन के ऊपर यहाँ पे क्लिक करूँगा तो मेरी आईडी यहाँ पे ये डायरेक्टली लॉगिन हो जाएगी बिना किसी पासवर्ड के। कुछ इस तरीके से जो है आप अपने instagram के ऊपर अपनी लॉगिन इन्फॉर्मेशन को सेव कर सकते हैं। और अगर आपने इसको वहां से टर्न ऑफ कर दिया तो अगली बार जब अपनी आईडी को लॉग आउट करोगे तो आप बिना पासवर्ड के इसको दोबारा से लॉगिन नहीं कर पाओगे। जैसे मैं दूसरी लाइन के ऊपर यहाँ पे क्लिक करता हूँ और अकाउंट सेंटर पर जाके पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पर जाके सेव लॉगिन पे क्लिक करके इसको यहाँ पे जो है टर्न ऑफ कर देता हूँ। तो मैंने इसको यहाँ पे रिमूव कर दिया और जैसे ही मैं बैक गया और अब मैं अपनी आईडी को यहाँ पे लॉग आउट करता हूँ, ये मैंने लॉग आउट कर दिया तो अभी आईडी लॉग आउट हो रही है। तो अब मैं अपने इस आईडी को बिना पासवर्ड के लॉगिन नहीं कर पाऊंगा। जैसे मैं इसके ऊपर यहाँ क्लिक करता हूँ और ऐड अकाउंट के ऊपर यहाँ पे क्लिक करता हूँ, लॉगिन विद एग्जिस्टिंग अकाउंट पे क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करूँगा तो अभी देखना ये मेरे से पासवर्ड मांगने लग जाएगा। तो देखिए इसने मेरे से पासवर्ड मांग लिया। तो फिर बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। Thank you for watching and bye bye.